नमस्ते दोस्तों आज हम लोग बनाने चाड़े हैं बच्चों के लिए चूड़ा उसको पोहा भी बोलते हैं और आलू का कटलेट जो कम समान में बनाया जा सकता है पोहा जैसे हम लोग धोव लिए हैं चाड़ आलू एक प्याज कटा हुआ कटा हुआ अद्रख दो हरा मीर्च नमक लाल मीर्च भूँजा हुआ जीडा फ्रेग पोहा ard filing बोल धो लिये हैं इसको अच्छी सर से निकाल ले और यह चार आलू को अम लोग मैस लेंगे अच्छी से अच्छी से मिश कर और इसको हम लोग पुआ में मिलाएंगे इत कटा हुआ प्यास डालेंगे हडा मिर्च डालेंगे दो छोटा कटा हुआ अदरक यह लाल मिर्च पाउडर जितना आप दिखा खाते हैं उतना ले सकते हैं भूजा हुआ जीडा है नमक स्वाद अनुसार ले ले और अच्छी तरह से इसको मिला ले जब तक मिलाते रहें कि आलू अच्छा से मिल जाएं पोहा में अच्छी से मिलाकर तरह आलू अच्छा से मिल जाएगा तब इसको हम लोग टिक्की जैसा बनाएंगे चोटा चोटा टिक्की जैसा आलू का टिक्की बनता है उसी टाइपर बनाएंगे ही दοςी घलू आए जया जाएंगे उया तरह सि बनाएंगे थे ड्रूब आसा है जाएंगे जा नहाएंगे छिया जाएंगे कटले डाल देंगे और इसको ब्राउन होने तब पकाएंगे इसको उलट पुलट कर लेंगे इसको ब्राउन दोने का दीमा आज पर पनाएंगे तब देखिए ब्राउन भुड़ा हो गया अब हम लोग इसको प्लेटिंग करते हैं इस चरह से प्लेटिंग कर लें अगर मेरा यह रेस्पी आपको अच्छा लगा मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए